इस वरिश हर तारीका का बृत जिसको हम लोग एक साधर्ण शब्दों में तीजा कहते हैं एक 18 शितंबर दिन शोमबार को है और इसका विशेश महाद में एह है कि जो कुमारी कन्याई इस तीजा का बृत भक्तिभावशे जो है माता पार्वती जी के शहित महादेवी का पू जो है रूपवान गुणवान दहनवान जोगी उनकी मनों कामनाओं को पूर्ण होते हैं जो शौभाग वति जो है शुन्दर इस्त्रियां है उनके पति की शुन्दर फ्रेष्ट आयू की ब्रत्ध होती है उनके शौभाग की ब्रत्ध होती है और किशी के जो है शुन्दर पति कुंडली में जो है कोई आयू में गड़वड़ी है वेपी धिवत भक्ति भावशे सुन्दर श्ती जा हर्तालिका का ब्रत जो सुन्दर करती हैं उनके समस्थ अनिस्ट दूर हो जाते हैं फ्रेश्ट आयू की ब्रत जी होती है क्यों भावी मेंट श्रकाहित्र पूरारी किस ने किया कैसे किया इसको जो है माता पारुती जी ने किया ए पहले दक्ष की पुत्री थी और जो की महादेव जी को जिनका नाम था साती महादेव जी को विवाहित की गई थी महादेव जी से जिनका विवाय हुआ था लेकिन दक्ष ने जो महादेव जी का अपमान किया यग में महादेव जी को भाग नहीं दिया और शती जी वहाँ पर दक्ष के यग मंड़प में पहुंची है महादेव जी का अप्मान देख करके भाग न देख करके उनको सहन नहीं हुआ अपने सरीर को नश्ट करने का विचार की और उसी शमय प्रभुशे प्रार्थना की जो सती मारत हरी शन बरमागा जनम जनम शीव पद अनुरागा और अपने सरीर को योग आगने से दग्स कर दे दूफ राज जन उन्हें परवत राज हिमाले के यहां मिला जिससे जो परवत अश्या पुत्रम पारवती परवती की पुत्री होने की उनका नाम पारवती हुगा उनको पूर जनम की पूरी बातें आद थी और जनम लेकर के महादेव जी के अराधना में लग गई जिनका शंकल्ब था जनम जनम लगी रगड़े हमारी बरवे संभो न तैरावों को मारी महादेव जी के आराधना करने लगी एक दिन नारज जी जो है परवत राज हिमाले के यहां पहुँचे परवत राज हिमाले ने पूजा किया और पूछा है तो इवाईशि नारज जी आपका यागमन कैसे हुआ नारजी मुश्कराते हैं गुले है परवत राज हिमाले आपकी पुत्री को श्यम भगवान नारेण ने मांगा है कि जो है अपनी बेटी का विवाय मुझ से कर दें एशा सुनकर के परवत राज हिमाले का मुख प्रसंदता से खिल गया उनकी पत्नी मेना भी प्रसंद हो गए और कहीं ठीक है भगवान नारेण तो इतनी सुन्दर है जिनके शामने कोटी मनों जल जावनिहारे कोटी मनमत लावर्णे हो हर चंदन जर्ची तहा जिनके शुन्दर्ता के शामने करोडों काम दें की शोभाती रस्कित होती है ऐसे भगवान नारेण के यदि मांगा है तो मेरा अहोगाग्य है और शुन्दर्नारेण जी मुश्कराते हुए पारवती जी के पास पहुँच गए और कहने लगे पारवती में तुम्हारा काम सिद्ध कर दिया तुम्हारे पिता जी तुम्हारा बिवाए जो है भगवान नारेण के साथ करने को तैयार हो गए है इतना सुनते ही पारवती जी मुर्चित हो गए है उनकी शक्षियों ने आँखों में जल सीचा जब होश आया पूँचीं पार्वती कैसे तुम बेहोश हो गए थी पार्वती जी ने कहा मैं अपने को तो महादेव जी के लिए शमर्पन कर चुकी हूँ लेकिन मेरे पिता मेरा बिवाए जो है भगवान नारेन से करना चाहते हैं तो सक्षियों ने कहा तुम चिंता मत करो हम तुम्हें ऐसे जगए पहले जाएंगी जिससे तुम्हारे पिता को भी पता नहीं चलेगा वे दोनों सख्या मार्वती जी को ले करके परवत के कंदरा के पास पहुझ गई जहां पर जो है सुन्दर गंगा जी प्रवाहित होती थी और वहां जाकर के परवती जी तपश्या करने लगी और एक दिन पूरा दिन कुछ नहीं ली पुरी राद भी कुछ नहीं ली और उसी पस्या से हरतालिका के प्रिश से आज महादेजी का आसन डोल गया और महादेजी शंदर पहुझ करके पार्वती की खच्षित बर्दान दिया, जो है आयशचंदर इसलिए पह जो आइड़ो के द्वाराश्य खरण करके जो ले जाई गई थी उनका नाम उस बधत का नाम हर ताली का गुआ और उस ब्रत से ही और जो है महादेजी का सिंधा संडोला और पार्थी जी की मनोगामना की पूरती हुई जब परवत राज हिमाले पहुँचे है प्राता हकाल पार्थी जी पूरा दिन पूरी राध्री महादेजी की पूजन करती रही और महादेव जी का भी सर्जन करके और लौटी ही थी तब तक परवत राजी हिमाले पहुंच गए अपनी बेटी को देखर करके हरदें से लगा लिया नेत्रों से अस्व की धाराएं बहने लगी बेटी तुमने ऐसा क्यों किया पारुटी ने कहा पिता जी आप जो है मैं तो कि शाथ ही तुम्हारा विवाय करूंगा पारुटी जी प्रिशन हो गई इस प्रिकार से एह हरताली का कव्यत कुमारी कन्याओं के स्रिष्ट मनों कामना को पूर्ण करने वाला एक्षित पती को प्रदान करने वाला और शौभग वतिस्त्रियों के फ्रेष्ट शौभग की ब्रद्ध करने वाला है बोले प्रिवापति महादेव जी की जैए